शिवरात्रि के व्रत की महिमा से तो सभी भली भांति परिचित हैं, लेकिन हर महीने आने वाली मासिक शिवरात्रि का व्रत भी बहुत ही प्रभावशाली माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि मासिक शिवरात्रि में व्रत उपवास रखने और भगवान शिव की सच्चे मन से आराधना करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस दिन व्रत करने से हर मुश्किल कार्य आसान हो जाता है और जातक की सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। मासिक शिवरात्रि के दिन की महिमा के बारे में यह भी कहा जाता है कि वे कन्याएं जो मन वांछित वर पाना चाहती हैं, इस व्रत को करने के बाद उन्हें उनकी इच्छा अनुसार वर मिलता है और उनके विवाह में आ रही रुकावटें भी दूर हो जाती हैं। शिव पुराण के अनुसार जो भी सच्चे मन से इस व्रत को करता है उसकी सारी इच्छाएं पूरी होती हैं। मासिक शिवरात्रि का व्रत हर महीने आने वाले पर्व को प्रत्येक संप्रदाय के हिंदुओं द्वारा मनाया जाता है। हम में से कई लोग मासिक शिवरात्रि का व्रत भी रखते हैं। वो भक्त जो मासिक शिवरात्रि करने की इच्छा रखते हैं उन्हें मासिक शिवरात्रि का प्रारंभ महाशिवरात्रि के दिन से करना चाहिए। इस व्रत को महिला और पुरुष दोनों कर सकते हैं। श्रद्धालुओं को शिवरात्रि की रात को जागकर शिव की पूजा करनी चाहिए। तो आइए जानते हैं मासिक शिवरात्रि पूजा विधि के बारे में विस्तार से। मासिक शिवरात्रि वाले दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि कर लें। आप किसी मंदिर में जाकर भगवान शिव और उनके परिवार की पूजा करें। सबसे पहले आप शिवलिंग का रुद्र अभिषेक शुद्ध घी, दूध, शक्कर, शहद, दही आदि से करें। ऐसी मान्यता है कि रुद्र अभिषेक करने से Bhole Nath अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं। अब शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा, श्रीफल चढ़ाएं। ध्यान रहे कि बेलपत्र अच्छी तरह साफ किए होने चाहिए। अब आप भगवान शिव की धूप, दीप, फल और फूल आदि से पूजा करें। शिव पूजा करते समय आप शिव पुराण, शिव स्तुति, शिव अष्टक, शिव चालीसा और शिव श्लोक का पाठ करें। संध्या के समय फलाहार कर सकते हैं। उपासक को अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। अगले दिन भगवान शिव की पूजा करें और दान आदि करने के बाद अपना उपवास खोलें। इस बात का ध्यान रखें कि व्रत और उसका Udyapan विधिवत तरीके से किया जाना चाहिए। शिवरात्रि के पूजन का समय मध्यरात्रि के समय होता है। भगवान शिव की पूजा रात को 12 बजे के बाद करें और पूजा के समय श्री हनुमान चालीसा का पाठ भी करें। ऐसा करने से उपासक की आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। यदि कोई भी सच्चे मन से पूरी निष्ठा से भगवान की पूजा और उनका स्मरण करेगा उसे मन वांछित फल अवश्य प्राप्त होगा। आपको बता दें कि इस दिन सफ़ेद वस्त्रों का दान करने की अधिक महिमा होती है, जिससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। यह कहा जाता है कि मासिक शिवरात्रि के दिन शिव पार्वती की पूजा व्यक्ति को हर कर्जों से मुक्ति दिलाती है। मासिक शिवरात्रि की व्रत कथा इस प्रकार है। जिस तरह हर व्रत आदि के पीछे कोई ना कोई कथा होती है, वैसे ही मासिक शिवरात्रि करने के पीछे भी एक कथा है। आइए जानते हैं मासिक शिवरात्रि व्रत कथा के बारे में। पुरानी कथाओं और धार्मिक ग्रंथों के अनुसार भगवान शिव महाशिवरात्रि के दिन मध्य रात्रि के समय शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे।
जिसके बाद सबसे पहले भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णु ने उनकी पूजा की थी। उस दिन से लेकर आज तक इस दिन को भगवान शिव जन्म दिवस के रूप में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन शिव पूजन का खास महत्व है। बहुत ही पुराणों में शिवरात्रि व्रत का जिक्र किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार अपने जीवन के उद्धार के लिए माता लक्ष्मी, सरस्वती, गायत्री, सीता, पार्वती आदि रति जैसी बहुत सी देवियां और रानियों ने भी शिवरात्रि का व्रत किया था। मासिक शिवरात्रि जीवन में सुख और शांति प्रदान करता है और भगवान शिव की कृपा दृष्टि से उपासक के सारे बिगड़े काम बन जाते हैं। यह व्रत संतान प्राप्ति, रोगों के मुक्ति के लिए भी किया जाता है। मासिक शिवरात्रि की दूसरी कथा इस प्रकार है। एक बार भगवान शिव के क्रोध के कारण पूरी पृथ्वी जलकर भस्म होने की स्थिति में थी। उस वक्त माता पार्वती ने भगवान शिव को शांत करने के लिए उनसे प्रार्थना की। तपस्या से प्रसन्न होकर शिव जी का क्रोध शांत होता है। तब से कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी के दिन उनकी उपासना की जाती है और इसे शिवरात्रि व्रत कहते हैं। शिवरात्रि के व्रत के सभी प्रकार से दुखों का अंत होता है। संतान की प्राप्ति के लिए, रोगों की मुक्ति के लिए यह शिवरात्रि का व्रत किया जाता है। मासिक शिवरात्रि की तीसरी कथा इस प्रकार है। एक बार भगवान विष्णु एवं ब्रह्मा जी के बीच मतभेद हो जाता है कि दोनों में से कौन श्रेष्ठ है। इस बात को लेकर दोनों के बीच मनमुटाव हो जाता है। तभी शिव जी एक अग्नि के स्तंभ के रूप में प्रकट होते हैं और विष्णु जी और ब्रह्मा जी से कहते हैं, मुझे इस प्रकाश स्तंभ कोई भी सिरा दिखाई नहीं दे रहा है। तब विष्णु जी और ब्रह्मा जी को अपनी गलती का एहसास होता है और वे अपनी भूल पर शिव से क्षमा मांगते हैं। इस प्रकार कहा जाता है कि शिवरात्रि के व्रत से मनुष्य का अहंकार खत्म हो जाता है। मनुष्य में सभी चीज़ों के प्रति समान भाव भाव जागता है। कई तरह के विकारों से मनुष्य दूर हो जाता है।